एस मुझमदार अब तारावाई के बलपरदशन के बारे में कहते हैं वह कहते हैं कि तारावाई वास्ता में शक्ती शाली है वह तरह तरह के बलपरदशन लोगों के सामने करके दिखाया करती थी वह कहते हैं कि तारा भाई अपनी पीट पर बारी पत्थर को रखवाती थी और उस बारी पत्थर को बैलेंस भी किया करती थी वे कहते हैं कि तारा भाई और भी शक्तिशाली परदर्शन कर लेती थी जिसमें वे अपनी चाती पर भारी पत्थर को रखवाती थी और वे उनको हतोडों के माध्यम से तुडवाती भी थी तो आप जान सकते हो कि तारा भाई एक माईला होकर इतनी शक्तिशाली कैसे हो सकती है इसका एक ही खारण है कि तारा भाई भी व्यायाम ऐसा करती थी प्रणायम ऐसा करती थी जिस वज़े से उनका शारेरिक बल बढ़ा और इस बल के बढ़ने की वज़े से ही वे इतने शक्तिशाली पदर्शन को कर लिया करती थी ये सब कुछ जो होता है वे प्रणायम की वज़े से ही होता है प्रणायम की सही विद्या की वज़े से ही इस प्रकार के बलशाली पदर्शन को किया जा सकता है और वह समय ही ऐसा था कि वहाँ पर प्रणायम सिखाने वाले ऐसे महान गुरू थे जो बताते थे कि किस प्रकार से प्रणायम और व्यायम के द्वारा थाकत को बढ़ाया जाता है अपने शरीर में बल को बढ़ाया जाता है और शक्तिचाली परदशन भी करके दिखाया जाता आगे ऐस मजुमदार कहते हैं कि तारावाई जो थी वे अपनी जांगों पर और चाती पर लदी हुई गाड़ी को चलवाती थी लोगों से भरी हुई गाड़ी को वे अपनी जांगों पर से गुजरवा देती थी और चाती पर से भी भारी गाड़ी को गुजरवा देती थी तो तारावाई इतनी अधिक शक्तिशाली थी कि जब वे चाती पर और जांगों पर भरी हुई गाड़ी को लदवा देती थी कर दिखाती थी कि यह नुकीले भाले भी उनके शरीर को नहीं उनके शरीर को नहीं पहुचा पा रही हैं तो इस पकार से इस पुस्तक में तारवाई पारिया से उनकीप्षूसलंव में उपता हैं और मैंने आपको बताया है penalty में तारा भाई के बारे में ही करूँगा लेकिन जो स्वास्त शिक्षा पुष्टक में तारा भाई के बारे में जो बताए गया है उसमें उसके मादेम से मैं तारा भाई के बारे में आपको बताने का रहास करूँगा